हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा video है वो क्लास नाइन की मैथ से एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर थ्री है। इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, आप बस ध्यान से देखिएगा इस video को, और video अच्छा लगे तो video को लाइक भी कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। Question number three, express the following in the form of p upon q where p and q are integers and q is not equal to zero. देखो ये जो p upon q है ना, ये रेशनल नंबर का फॉर्म है। तो कभी-कभी हमसे पूछ सकता है कि represent in the form of rational number, कभी-कभी हमसे पूछ सकता है represent in the form of p upon q। Okay, दोनों एक ही बात है। अब क्वेश्चन कौन-कौन से यहाँ पर, क्वेश्चन है हमारे पास first 0.6 upper bar, question number second है 0.47 upper bar, question number third 0.001 whole upper bar. तो यहाँ पर जो अपर बार है वो केवल 6 पर है, यहाँ पर केवल 7 पर है, और यहाँ पर 001 तीनों पर अपर बार है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन हमें सॉल्व करना है। तो आपके एनसीईआरटी की बुक में होगा एक क्वेश्चन, तो लिखने की जरूरत नहीं है, मैं इसे मिटा करके क्वेश्चन नंबर वन से शुरू करता हूँ। हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर थ्री का फर्स्ट क्वेश्चन है 0.6 अपर बार, तो यहाँ पर केवल 6 पे अपर बार है, इसको हमें रेशनल नंबर के फॉर्म में करना है, p upon q के फॉर्म में करना है। तो सबसे पहले हम इसको लेट करते हैं, let x is equal to 0.6 upper bar. अब देखो जरूरी है क्या कि x ही लेट करें? नहीं, ऐसा कोई भी जरूरी नहीं है, आप कोई भी अल्फाबेट ले सकते हैं, M N B A है ना, कुछ भी ले सकते हैं, पर जनरली आपकी एनसीईआरटी के बुक में x लिखा हुआ है तो फिर x लिया जाता है मोस्टली, तो आप कोई भी वेरिएबल ले सकते हैं। फिलहाल तो मैंने x लिया है, x is equal to 0.6 upper bar. अब देखो इस बार का मतलब होता है जो नंबर है वो रिपीट कर रहा है, तो यहाँ पर हम राइट कर सकते हैं x is equal to 0.66। ऐसे आप 3 से 4 बार जो है नंबर को रिपीट करा के राइट कर सकते हैं। कितना, ये जो 6 अपर बार लगा ये रिपीटिंग है, तो इसको हमने लिख दिया 666। ठीक है, अब ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन होगी। क्या होगी? First equation. अब क्या करेंगे यहाँ पर देखो, हमें ना ये डेसिमल एक डिजिट के बाद में चाहिए, आफ्टर वन डिजिट, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों तरफ। On multiplying in equation first by 10 we have, देखो अब ये इक्वेशन फर्स्ट है, इसमें हमें 10 से मल्टीप्लाई करना है, तो जो 10 से हम इधर मल्टीप्लाई करेंगे उसे 10 से हम इधर भी मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये हो जाएगा 10 into x is equal to ten into zero point six six six. तो मल्टीप्लाई करने पे क्या होगा, 10 इंटू एक्स टेन एक्स हो जाएगा, इज इक्वल टू इसको 10 मल्टीप्लाई करेंगे तो जो डेसिमल होगा ना वो यहाँ पर आ जाएगा, एक डिजिट के बाद में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 6.66 अब देखो जब आप सब्ट्रैक्शन करोगे तो इधर डेसिमल के बाद वन टू थ्री है तो इधर दो ही है तो एक और बढ़ा लो, है ना, इसको इक्वेट करते रहना, ध्यान रखना जैसे जितने डिजिट यहाँ पर हो उतने डिजिट यहाँ पर हो, क्योंकि जब सब्ट्रैक्शन करोगे तो सब जीरो हो जाएगा। तो अभी हमने क्या किया, कुछ नहीं, टेन टेन से मल्टीप्लाई कर दिया, ये टेन एक्स हो गया, ये सिक्स पॉइंट सिक्स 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 हो गया। ये हमारा इक्वेशन नंबर सेकंड होगा, क्या होगा, इक्वेशन नंबर सेकंड। अब हमें क्या करना है, इस सेकंड इक्वेशन में फर्स्ट इक्वेशन को माइनस कर देना है। On subtracting equation first from equation second we have, देखो फ्रॉम का मतलब होता है कि फ्रॉम के बाद में जो लिखा है इक्वेशन सेकंड ये सबसे पहले राइट कर देंगे, तो ten x is equal to six point six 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 और ये इक्वेशन सेकंड नीचे राइट कर देंगे x is equal to zero point six six six. अब जब सब्ट्रैक्शन करने जाते हो आप तो साइन चेंज हो जाता है, जैसे यहाँ पर प्लस साइन है माइनस हो जाएगा, यहाँ पर प्लस साइन है माइनस हो जाएगा। तो टेन एक्स माइनस एक्स करोगे यहाँ पर आएगा नाइन एक्स, यहाँ पर देखो six minus six zero, six minus six zero, six minus six zero और सिक्स माइनस जीरो सिक्स, यहाँ पर पॉइंट लग जाएगा। अब देखो नंबर बड़ा है प्लस का तो प्लस साइन आएगा। अब सिक्स के बाद में जैसे लिखा है ना six point zero zero zero, zero का कोई मतलब नहीं होगा, आप इसे लिखो ही मत, ठीक है। तो कितना आ गया nine x is equal to six, तो यहाँ से एक्स के लिए क्या आ जाएगा सिक्स बाई नाइन आ जाएगा। तो आगे क्या आ जाएगा देखो x is equal to six और नाइन थ्री के मल्टीपल हैं तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, तो जो हमें x is equal to rational number मिलेगा in the form of p upon q वो होगा टू अपान थ्री, ठीक है, किस फॉर्म में होगा टू अपान थ्री, और यही हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो हमारे पास जो क्वेश्चन है वो थ्री का सेकंड पार्ट है 0.47 अपर बार, यानी कि जो सेवन पर अपर बार लगा हुआ है सेवन जो डिजिट है वो रिपीट करेगा। तो हम यहाँ पर लेट कर लेंगे, let x is equal to zero point four seven upper bar, further x is equal to zero point four seven seven dot dot dot, ये हमारी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हो जाएगी। On multiplying, on multiplying by ten on both side we have, तो जो दोनों तरफ हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा देखो ten into x ten x is equal to, अब देखो टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो डेसिमल एक डिजिट इधर स्लाइड हो जाएगा तो ये हो जाएगा फोर पॉइंट सेवन सेवन सेवन, ठीक है, ये हमारी क्वेश्चन नंबर सेकंड हो जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर सेकंड में से इक्वेशन नंबर फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। On subtracting Equation first from equation second we have, देखो फ्रॉम सेकंड इसका मतलब ये है कि सेकंड वाली इक्वेशन पहले राइट करेंगे टॉप में, तो ये हो जाएगा ten x is equal to four point seven seven seven. इसके बाद में जो फर्स्ट इक्वेशन है उसको राइट करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा x is equal to zero point four seven seven, ठीक है। अभी के लिए देखो ये माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा, seven minus seven zero, seven minus seven zero, seven minus four three और फोर माइनस जीरो फोर। अब एक डिजिट यहाँ पर है तो डेसिमल ऐसे लगा देंगे। देखिए डेसिमल के बाद में अगर एंड में जीरो जीरो आता है, जैसे थ्री के बाद जीरो जीरो है उसके बाद कोई डिजिट नहीं है, तो हम जीरो हटा सकते हैं और सिंपली आप भी जीरो लिखिए ही मत, ठीक है, आप जीरो लिखिए ही मत, वो तो मैंने आपको दिखाने के लिए राइट किया था। Is equal to ten x minus x हो जाएगा नाइन एक्स, कितना नाइन एक्स, तो यहाँ पर एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा वो देखो four point three divide by nine. अब चाहे तो हम ये डेसिमल रिमूव कर सकते हैं by multiplying ten in both numerator and denominator. तो जब हम टेन टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर कितना रिजल्ट आ जाएगा, देखो x is equal to, यहाँ पर देखो 4.3 में 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 43 और 9 में 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 9 टेन जा 90। ये हमारा रेशनल नंबर होगा पी अपन क्यू के फॉर्म में। आप चाहो तो इन्हें राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो अब हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री का थर्ड पार्ट है। क्वेश्चन है zero point zero zero one upper bar, ठीक है। तो ये जो अपर बार है ना वो जीरो जीरो वन पर है, तीनों नंबर पर है, इसका मतलब तीनों नंबर रिपीट होंगे। So let x is equal to zero point zero zero one upper bar. इसको फर्दर हम राइट कर सकते हैं, इसको एक्सपेंड करा के zero point zero zero one zero zero one dot dot dot, ठीक है, ये हमारी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट होगी। अब हम सोचेंगे कि हम कितना मल्टीप्लाई करें कि डेसिमल हमें एक डिजिट के बाद मिले। तो अगर हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो डेसिमल यहाँ मिलेगा, 100 से करेंगे तो यहाँ पर मिलेगा, 1000 से करेंगे तो यहाँ पर मिलेगा। यानी कि देखो 1000 में क्या होता है, 1 के बाद 3 जीरो होते हैं, तो 3 जीरो बताते हैं कि डेसिमल जो होगा वो हमें 3 डिजिट बाद मिलेगा। तो नंबर आप जीरो डिसाइड करते हैं कि कितने डिजिट बाद हमें डेसिमल मिलेगा। तो यहाँ पर अगर 1000 में 3 जीरो होते हैं तो डेसिमल हमें 3 डिजिट बाद मिलेगा, 1 2 3। तो यहाँ पर हमें 1000 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। On multiplying by 1000 we have देखो जब हम 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, 1000 इंटू एक्स, 1000 एक्स। यहाँ पर 1000 से मल्टीप्लाई कराएंगे तो जो डेसिमल होगा ना वो यहाँ पर लगेगा, यानी कि 1.001001। ये डेसिमल के बाद के जो डिजिट होते हैं उतना हमें सेम रखना होता है, और ऐसा हम कर सकते हैं क्योंकि वो रिपीटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है, और ऐसा करने से ही आपको फायदा होगा। तो ये इक्वेशन नंबर सेकंड हो जाएगा, ठीक। इक्वेशन नंबर सेकंड से इक्वेशन नंबर फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। On subtracting equation first from equation second we have, देखो जब हम इक्वेशन फर्स्ट को सेकंड से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या मिलेगा, इसको ऊपर रेट कर देंगे, 1000 x is equal to 1.001001, ठीक है। इसके बाद में इक्वेशन सेकंड के बाद इक्वेशन फर्स्ट को राइट करेंगे, x is equal to 0.001001, ठीक है। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या मिलेगा, देखो प्लस है माइनस हो जाएगा, प्लस है माइनस हो जाएगा। 1000 x माइनस एक्स करेंगे तो ट्रिपल नाइन एक्स हो जाएगा, यानी कि nine hundred ninety nine x is equal to one minus one zero, ये भी तो जीरो ही रहेगा, वन माइनस वन जीरो, ठीक है, पॉइंट वन माइनस जीरो वन। तो अगर डेसिमल के बाद जीरो है तो इसको लिखना ही नहीं है आपको, क्या करना है आपको, इसे लिखना ही नहीं है। तो कितना आ गया, nine hundred ninety nine x is equal to one, तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, वन अपान नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन, ठीक है, यानी कि वन अपान ट्रिपल नाइन। तो ये हमारा रेशनल नंबर है जो पी अपान क्यू के फॉर्म में है। आप चाहें तो इसे राइट डाउन कर लें या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।